Vodafone Idea ने equity funding की हेल्प से अगले जनरेशन यानी 5G commercial service को मार्च 2025 तक शुरू करने की प्लानिंग बनाई है। कंपनी के सीटीओ यानी chief technical officer Jagbir Singh ने बताया कि कंपनी फर्स्ट फेज में Delhi और Mumbai में अपनी 5G service को शुरू करेगी और कंपनी का टारगेट है अगले साल जून 2024 तक भारत में कम से कम 90 परसेंट पॉपुलेशन को 4G network service provide की जा सके। साथ ही आपको बता दें कि Vodafone Idea ने अपने ये जो revival plan है, इस revival plan के थ्रू चौबीस हज़ार करोड़ रुपए का फंड रेज किया है। इसमें से अट्ठारह हज़ार करोड़ रुपए का फंड जो है वो follow-on public offer से कंपनी को जनरेट हुआ है। आपको बता दें कि कंपनी का कहना है कि मैक्सिमम फंड का जो यूज़ किया जाएगा वो 4G जो कवर किया जा रहा है उसको और मजबूत करना है और इसके साथ साथ 5G services को शुरू करने का भी ऑब्जेक्टिव कंपनी का है। इससे अगर ऐसा कंपनी कर पाती है तो इसका बेनिफिट कंपनी को ये मिलेगा कि कंपनी Reliance Jio और Bharti Airtel जैसी जो बड़ी कंपटीशन कंपनीज हैं इनके खिलाफ अपने कंपटीशन को और मजबूत कर पाएगी और इस कंपटीशन में बनी रहेगी। साथ ही आपको बता दें कि Jagbir Singh ने बताया कि प्रेजेंट में अप्रॉक्स 1.03 बिलियन लोग जो है वो 4G cover करते हैं, जो कि 77% है पॉपुलेशन का, और कंपनी का टारगेट इसे 90% तक ले जाना है और ये टारगेट जो है वो अगले साल जून 2024 तक पूरा हो सकता है। साथ ही उन्होंने एक उम्मीद जताई है कि नेटवर्क पूरी होने से एक तिमाही के भीतर भीतर कंपनी का जो ग्राहक का, का जो नुकसान हो रहा है उसको रोकने में मदद मिलेगी और Vodafone Idea के जो कंज्यूमर लॉस हो रहा है वो कंट्रोल।